हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार के सातवें चरण के शिक्षक भर्ती को लेकर। आप सभी लोग को पता है कि कल जो है वो आपके फॉर्म में कुछ यहाँ पर गलतियाँ जिसको सुधारने का जो है अंतिम मौका जो है यहाँ पर आपको कल तक का जो है यहाँ पर समय है। बाकी इसके अलावा भी जो है आप लोग के फॉर्म में बहुत सारे मिस्टेक हैं, लगभग बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनके फॉर्म में अनेकों मिस्टेक हैं। तो क्या आपको भी जो है इसके बाद, मतलब ये जो आपका अंतिम मौका कल समाप्त हो रहा है, तो क्या इसके बाद आप लोगों को करेक्शन करने का मौका मिलेगा? इसके बारे में बात करेंगे। गलतियों में बहुत सारे मिस्टेक है। आप यहाँ पर पात्रता दक्षता हो या फिर आपका सीटेट सर्टिफिकेट नंबर या फिर आपका डी एल हो या फिर जो है आपके मार्क्स वगैरह हो या फिर जो आपका इशू डेट वगैरह हो, बहुत सारे अनेकों जो है आपके मिस्टेक हैं। बाकी इसके अलावा हम यहाँ पर बात करेंगे आपके Payment Refund को लेकर, और बहुत सारे लोगों का यहाँ पर पेमेंट कटने के बाद इनका Incomplete दिखा रहा है, जो कि आपका फॉर्म भरने का डेट भी समाप्त हो गया है। और बाकी इसके अलावा जो आपके Exam Date को लेकर कि क्या आपका Exam Date जो है, जो डेट रखा गया है, तो क्या आपका Exam Date जो है आगे बढ़ेगा, तो इन सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम यहाँ पर डिटेल में जो है बात करने वाले हैं कम समय में। बाकी आप इस प्लेटफॉर्म पे नए होंगे तो Right to Education Sonbhadra को आप यहाँ पर सब्सक्राइब जो है कर लीजिएगा। देखिए, आप सभी लोग को पता है कि पच्चीस सात दो हज़ार तेईस को जो है बीपीएससी की तरफ से ऑफिशियल नोटिस जो है वो आपका जारी किया गया था, जिसमें आपके सुधारने का मतलब यहाँ पर बोला गया था कि आपके फॉर्म में लिंग संबंधित, मतलब जो आपका जेंडर है, मान लीजिए बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पर क्या करते हैं कि आपको नहीं पता होगा कि हमने यहाँ पर गलती फॉर्म सबमिट किया है, तो एक बार आप अपना फॉर्म जो है क्रॉस चेक कर लीजिएगा। हो सकता है कि आपको लगे कि यहाँ पर हमारा फॉर्म सही हो, लेकिन आप लोगों का फॉर्म जो है यहाँ पर गलती से जो है वो आपका जेंडर में जैसे मेल है फीमेल हो गया, या फिर फीमेल है मेल हो गया, या फिर थर्ड जेंडर हो गया, मतलब त्रुटिवश जो है बहुत सारे अभ्यर्थियों के फॉर्म में इस तरीके का मिस्टेक जो है हो जाता है, जिसको लेकर बीपीएससी की तरफ से नोटिस जारी किया गया कि आप इसमें जो है सुधार जो है कर सकते हैं, जो कि लास्ट डेट आपका तीस, मतलब कल जो है इसका सुधार करने का अंतिम मौका जो है वो आपका दिया गया है। ये जो आप यहाँ पर देख रहे हैं ना, इसी तरीके से आपको फॉर्मेट बनाना है और यहाँ पर आपको क्रम संख्या लिखना है और इस वाले खाने में यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इस वाले खाने में आपको क्या करना है कि जो आपका नाम है और जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको यहाँ पर डालना है, और ऑनलाइन आवेदन में दर्ज जो आपने फॉर्म भरते टाइम यहाँ पर आप लोगों ने जेंडर सेलेक्ट कर दिया हो उसको यहाँ पर लिखना है। जो कि एक बात और यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जैसे आप लोगों ने फॉर्म में गलती जो है जेंडर सेलेक्ट कर दिया हो तो यहाँ पर आपको गलती वाला ही लिखना है। ऐसा नहीं है कि आप लोगों, आप मेल हैं और आपने फीमेल जो है वो सबमिट कर दिया तो आप यहाँ पर क्या करिए कि मेल जो है वो सबमिट कर दीजिए। ऐसा नहीं, जो आपका गलती है वो यहाँ पर सबमिट करेगा, नहीं तो आप फिर आपका फॉर्म जो है फिर से यहाँ पर गलत हो जाएगा। तो गलती वाला यहाँ पर आपको फिलअप करना है। फिर उसके बाद इसमें जो है आप, आपका ओरिजिनल जेंडर जो है क्या है जिसे आप सुधारना चाहते हैं, इसमें जो है आपको यहाँ पर करना है संशोधित जेंडर। तो इस तरीके से आप कर दीजिएगा। फिर उसके बाद ऑफलाइन है, जो कि आपको कहीं जाना नहीं है बल्कि मेल जो है करना है, तो मेल जो है इस पर कर दीजिएगा। बाकी आप मेल कर दीजिएगा तो आपका जो मेल वाला पूरा मतलब डिटेल होगा तो उसमें आप चेक कर लीजिएगा जो आपका सेंट मेल दिया रहता है, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि आपका भेजा नहीं जाता है लेकिन मेल की तरफ से बोल दिया जाता है कि आपका जो है सबमिट हो गया। तो इसको भी जो है आप एक बार क्रॉस चेक कर लीजिएगा, नहीं पता चले कि आपको लगा कि हम भेज दिए हैं लेकिन ये आपका गया नहीं है। बाकी इसके अलावा हम यहाँ पर आगे बात करेंगे, जैसे आप यहाँ पर गलतियों में देख सकते हैं बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जो सीटेट एग्जाम क्वालिफाई या फिर बीटेट एग्जाम क्वालिफाई है, लेकिन उन लोग यहाँ पर केवल दक्षता परीक्षा सेलेक्ट कर दिए थे, या फिर सीटेट का जो सर्टिफिकेट नंबर है उसमें इन लोग मार्कशीट का जो आपके डिटेल वगैरह है वो भर दिए थे, मार्कशीट ही अपलोड कर दिए थे। बहुत सारे अभ्यर्थी का डेट ऑफ बर्थ गलत हो गया था, या फिर जो आपका मार्कशीट हो या फिर रिजल्ट वगैरह हो या फिर जो कुछ भी एक्स वाई जेड हो जिसका इशू डेट जो है वो आपका लिखने को बोला गया था, तो इशू डेट में बहुत सारे लोगों का गलती हो गया। मार्क्स डिटेल में जो है वो आपका गलती बहुत सारे अभ्यर्थियों का हो गया, चाहे आपका टोटल कंप्लीट मार्क्स कितना है या फिर जो आपका कितना में से कितना नंबर आया है परसेंटेज को लेकर, इस तरीके का भी बहुत सारे अभ्यर्थियों का मिस्टेक हुआ है। बहुत सारे अभ्यर्थी बीएड किए हैं, लेकिन डीएलएड का जो ऑप्शन होता है उसे सेलेक्ट करके उन लोग यहाँ पर फॉर्म जो है सबमिट कर दिए हैं। बहुत सारे अभ्यर्थियों का ग्रेजुएशन है, उसके साथ उनका डीएलएड मतलब ग्रेजुएशन भी है, डीएलएड भी है, लेकिन उन लोग यहाँ पर ट्वेल्थ प्लस जो है डीएलएड फॉर्म मतलब भरकर इस तरीके से सबमिट कर दिए हैं। या फिर बहुत सारे अभ्यर्थियों का इसके अलावा भी आपके बहुत सारे मिस्टेक हैं, यहाँ पर तो हम थोड़ा बहुत मिस्टेक लिए हैं, इसके अलावा भी आपके मिस्टेक होंगे तो आपको पता होगा कि हमारे फॉर्म में जो है कितना मिस्टेक है। बाकी बहुत सारे अभ्यर्थी तीन तीन दो दो बार, तीन बार, चार बार जो है उन लोग पेमेंट कटवाए हैं और मान लीजिए उनका लास्ट वाला पेमेंट जो है सक्सेसफुल हो गया, लेकिन बाकी का जो आपका जैसे तीन पेमेंट आपने कटवाया, तीसरा वाला आपका सक्सेसफुल हो गया, तो बाकी आपका दो पेमेंट मतलब जो आपका पेमेंट कटने के बाद भी अभी तक आपके अकाउंट में रिफंड नहीं हुआ है, तो वो आपका कब तक रिफंड होगा, कैसे क्या होगा। हालांकि यहाँ पर एक अभ्यर्थी हैं जो कि उनका मैसेज मेरे टेलीग्राम पर आया था, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो उनका पैसा जो है रिफंड हो गया, जो कि ये पैसा रिफंड हुआ है वो जो है बैंक गए थे, मतलब बैंक जो है वो गए थे। तो ये मतलब ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मान लीजिए उनका बैंक के बैंक का जो डिटेल प्रोसेस होता है उसमें इनका गलती रहा होगा, इसलिए बैंक की तरफ से जो है पैसा रिफंड कर दिया गया। तो आप भी यदि मान लीजिए आपका भी इस तरीके से है तो एक बार बैंक जो है वो अपने चले जाएगा, बहुत सारे अभ्यर्थी गए भी होंगे और कॉन्टैक्ट वगैरह भी किए होंगे, लेकिन उसके बाद भी इसका सोल्यूशन जो है वो नहीं निकला होगा। बाकी यहाँ पर एक अभ्यर्थी गए थे तो उनका यहाँ पर बैंक के थ्रू से जो है उनका पैसा यहाँ पर रिफंड हो गया, जो कि मेरे पास टेलीग्राम पर इनका मैसेज जो है आया था। बाकी बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनका पेमेंट तो डन, मतलब उनके अकाउंट से पैसा कट गया, लेकिन उनका फॉर्म जो है अभी तक जो है Incomplete दिखा रहा था। फिर उसके बाद क्या है कि आपका जो फॉर्म भरने का लास्ट डेट है वो भी जो है आपका समाप्त हो गया। ऐसी स्थिति में इनका क्या होगा, यदि मान लीजिए इनका पेमेंट यदि Incomplete ही यदि फॉर्म भरने का लास्ट डेट समाप्त हो गया तो इनका फॉर्म जो है फाइनल सबमिट नहीं हुआ, और जिनका फॉर्म फाइनल सबमिट नहीं होगा उनका फॉर्म तो रिजेक्ट ही होगा, क्योंकि नॉर्मल सी बात है फॉर्म फाइनल सबमिट होगा वहीं आपका ऐसे पे माना जाएगा। तो ये भी एक मतलब त्रुटि है, इसमें भी एक तरीके का आप करेक्शन जो है वो समझ सकते हैं। बाकी गलतियों का तो भंडार है, हम तो यहाँ पर दो चार पाँच आपको गलती यहाँ पर गिना रहे हैं, बाकी इसके अलावा भी बहुत सारी गलतियाँ हैं। तो क्या इसका भी जो है आपको करेक्शन करने का मौका मिलेगा? तो देखिए यहाँ पर आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखेंगे, जो आपका पंद्रह पेज का बीपीएससी टीचर का जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था, तो उसमें आप चौदहवें पेज पे आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर बोला गया है कि ऑनलाइन भुगतान में किसी भी प्रकार का इंटरनेट व्यवधान, गलत भुगतान, असफल भुगतान मतलब unsuccessful payment, transaction status failure या फिर ट्रांजेक्शन स्टेटस पेंडिंग के लिए आयोग उत्तरदायी नहीं होगा। मतलब बीपीएससी यहाँ पर कोई जिम्मेदारी नहीं लेगा, आपको यहाँ पर जो कुछ भी करना है आपको यहाँ पर सोचना समझना है और आपका ही यहाँ पर पूरा गलती जो है माना जाएगा। और आगे यहाँ पर देखेंगे तथा अभ्यर्थियों को सुधारे तो अतिरिक्त समय भी यहाँ पर नहीं दिया जाएगा। मतलब यहाँ पर साफ साफ बोला गया कि आप लोगों को करेक्शन करने का अतिरिक्त समय नहीं दिया जाएगा। ये तो ठीक है, चलिए मान लेते हैं कि हम करेक्शन कर, हमें करेक्शन करने का मौका नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो ये तो आपका ऑफिशियल ही है, इसमें फिर करेक्शन करने के लिए क्यों यहाँ पर बोल दिए कि प्राथमिक माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालय अध्यापक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन में जिन अभ्यर्थियों को द्वारा जो आपका लिंक है उसमें गलती हो गया है, वैसे अभ्यर्थी यहाँ पर निम्न प्रारूप के थ्रू जो है यहाँ पर जो है इसे सुधार जो है कर सकते हैं। अब जब इन लोग करेक्शन करने का किसी को नहीं दे रहे हैं तो किसी का नहीं देना चाहिए, नॉर्मल सी बात है। फिर जेंडर को लेकर इन लोग क्यों दिए, क्योंकि नॉर्मल सी बात है जेंडर भी आपका गलत है और उसे आप सही करने के लिए दे रहे हैं, तो आप करेक्शन करने के लिए तो उनका दे रहे हैं कि उनका जो उन लोगों ने गलती जो है जेंडर कर दिया तो उनका हम करेक्शन करके सही कर देंगे। तो अब देखिए अब यहाँ पर क्या होता है, कल जो है इसका लास्ट डेट है, मतलब जो आपका जेंडर वाला करेक्शन करने का डेट है, उसका कल लास्ट डेट है, जो कि कल आपका संडे है। तो हो सकता है कि जो आपका संडे के मतलब कल के बाद जो कल आपका संडे है, संडे के बाद जो आपका मंडे आए और मंडे से सैटरडे, मतलब जो आपका अगला वीक है, हो सकता है कि यदि क्योंकि बीपीएससी बीपीएससी हो या फिर बिहार बिहार का शिक्षा विभाग हो, उनको पता है कि अभ्यर्थी बहुत सारे फॉर्म में मिस्टेक किए हैं, उनके पास कॉल भी गया होगा और मेल वगैरह भी गया होगा, तो उनको पता है कि बहुत सारे मिस्टेक हैं। तो देखिए उनके ऊपर बेसिकली डिपेंड करता है कि यहाँ पर क्या है कि हम सुधारने का मौका, करेक्शन करने का मौका देंगे या फिर नहीं। भले ही आपके नोटिफिकेशन में दिया गया हो कुछ भी, लेकिन उन लोग यदि चाहें तो करेक्शन का मौका दे सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। जिस तरीके से जेंडर वाले में करेक्शन का मौका दे दिए, क्योंकि ऑफिशियल नोटिफिकेशन में इसमें भी तो साफ साफ लिखा गया कि सुधार करने का अतिरिक्त समय नहीं, समय नहीं दिया जाएगा, लेकिन उसके बाद भी इन लोग जेंडर वाले में जो है वो दे दिए। तो हो सकता है कि जो आपका कल है, मतलब जो आपका कल संडे है, जो कि संडे को आपको यहाँ पर जेंडर वाला लास्ट डेट हो जाएगा, तो हो सकता है कि इसके बाद जो है वो आपको भी सुधारने का मौका जो है मिल जाए, कंफर्म नहीं है, लेकिन हो सकता है कि आपका यहाँ पर मौका जो है वो मिल जाए। बाकी यहाँ पर थोड़ा सा एक काम और यहाँ पर आप कर सकते हैं, जैसे आज आपका सैटरडे है तो जो आपका बीपीएससी ऑफिस है आज आपका खुला रहेगा, कल संडे है, संडे को बंद रहेगा। तो यहाँ पर आप क्या करिएगा कि जो बीपीएससी का कॉन्टैक्ट नंबर है उसमें जो है आप कॉन्टैक्ट करिएगा। जितना अधिक से अधिक लोग कॉन्टैक्ट करेंगे, फिर बोलेंगे सुधारने का मौका दीजिए, तो फिर वो बोलेंगे कि तुम नोटिफिकेशन नहीं पढ़ते हो क्या, उसमें साफ साफ बोला गया कि सुधारने का मौका नहीं दिया जाएगा, फिर क्यों फोन कर कर बोले कि सुधारने का मौका। तो आप तुरंत जो है उनका रिप्लाई दीजिए कि सर ठीक है, फिर आप ये जेंडर के लिए क्यों यहाँ पर करेक्शन करने का मौका दिए हैं, जब करेक्शन करने का मौका ही नहीं, नहीं देना है तो आप सबके लिए करेक्शन करने का मौका मत दीजिए, क्योंकि जेंडर जिनका गलती हुआ है वो भी अभ्यर्थी हैं और जिनका फॉर्म में अन्य गलतियाँ हुआ है वो भी तो अभ्यर्थी हैं और वो भी बीपीएससी टीचर के लिए आवेदन किए हैं और वो भी उतना ही पेमेंट किए हैं। तो सबको आप एक बराबर नजरिए से देखिए, क्यों इस तरीके से जो है आप भेदभाव करते हैं कि इनको सुधारने का मौका मिलेगा, उनको सुधारने का मौका नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से थोड़ा सा आप कॉन्टैक्ट करिएगा, कॉन्टैक्ट करने से मतलब कोई उस तरीके का नहीं हो जाएगा कि मतलब आप छोटे हो जाएंगे या फिर आपका फॉर्म वगैरह जो है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। हो सकता है कि आपको करेक्शन करने का मौका मिल जाए तब आसानी से आपका सही हो जाएगा। बाकी कोई देखिए आपका आपने फॉर्म किसी भी तरीके से गलती से ही सबमिट कर दिया है तो आप सभी लोगों का एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा और आप सभी लोग जो है एग्जाम दे देंगे। इसमें मतलब कोई वो नहीं है कि आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट हो जाएगा, आपने कुछ भी एक्स वाई जेड फॉर्म में जो है सबमिट किया हो। आप लोगों का फॉर्म फाइनल पेमेंट करने के बाद आप लोगों का सबमिट हो गया है, फाइनली जो है वो आपका फॉर्म सबमिट हुआ है, तो आप सभी लोग एग्जाम देंगे। हाँ, थोड़ा बहुत मिस्टेक है तो वहीं आपका लास्ट में दिक्कत होगा कि उस टाइम पे आप एफिडेविट वगैरह बनवा कर लाइए, तो एफिडेविट बनवाएंगे तो थोड़ा सा आपको टेंशन होगा, फिर ए, मतलब इधर उधर दौड़ेंगे, फिर पैसा लगेगा, फिर जो अदर स्टेट के अभ्यर्थी हैं उनके साथ थोड़ा सा भेदभाव वगैरह भी जो है इस तरीके से होता है, तो थोड़ा सा परेशानी जो है वो आपका होगा। तो जो परेशानी आपका लास्ट में होगा वो परेशानी थोड़ा सा पाँच मिनट दस मिनट कॉन्टैक्ट करके आप कर सकते हैं। तो हो सकता है कि यदि सोल्यूशन मिल जाएगा तो थोड़ा सा आप फ्रेश हो जाएंगे। बाकी अब यदि उनका मन करे कि हम करेक्शन करने का डेट देंगे तो यहाँ पर दे भी सकते हैं, बाकी हमें नहीं लगता है कि उन लोग देंगे। बाकी अब देखिए अगले सप्ताह आप मतलब तैयार मतलब वेट जो है वो आप कर लीजिए कि जैसे आपका तीस तारीख कल जो है वो आपका समाप्त हो जाता है जेंडर में मिस्टेक वाला, तो हो सकता है कि अन्य लोगों को भी यहाँ पर करेक्शन करने का मौका जो है वो दे। बाकी इसके अलावा हम यहाँ पर आगे बात करेंगे पेमेंट इशू को लेकर।
तो देखिए सबसे ज़्यादा जो आपके मिस्टेक हैं, ये जो अभ्यर्थी हैं जो आपके पेमेंट जिनका कट गया है और Incomplete दिखा रहा था और आपका फॉर्म भरने का लास्ट डेट जो है वो आपका समाप्त हो गया, जो कि अभी तक इनका पेमेंट जो है कंप्लीट नहीं हो पाया और फॉर्म भरने का लास्ट डेट समाप्त भी हो चुका है, तो ये लोग अब कुछ भी जो है वो नहीं कर पाएंगे। तो देखिए मैं यही कहूँगा कि आप लोग यहाँ पर बार बार बीपीएससी को कॉन्टैक्ट करिएगा और कॉन्टैक्ट करने के बाद उन लोग फ़ोन रिसीव करा करते हैं तो वो आपको यही बोलेंगे कि आप यहाँ पर क्या करिए कि आप अपने बैंक में जाइए, लेकिन आप तुरंत बोलिएगा कि सर हम बैंक में गए थे और वहाँ पर हमने एप्लीकेशन भी दिया, डिटेल भी दिया, उन लोग हमें जो है वो अपना बैंक का डिटेल दिखाई कि देखिए जो आपने पैसा कटवाया है वो आपका पैसा बीपीएससी के पास गया है, तो इसलिए हम यहाँ पर बीपीएससी के पोर्टल से आपका पैसा खींच कर आपके अकाउंट में ट्रांसफर नहीं कर देंगे, तो जो कुछ भी करेगा वो आपका बीपीएससी करेगा। तो इसलिए थोड़ा सा बीपीएससी वाले थोड़ा सा मतलब आप, आपका जो बात होगा ना उससे डाउन होंगे, नहीं तो बीपीएससी वाले फ़ोन उठा रहे हैं और आप इस तरीके का बोल रहे हैं पेमेंट इशू को लेकर, तो तुरंत बोल रहे हैं कि आप अपने बैंक में जाइए, फिर जैसे बोल रहे हैं कि आप अपने बैंक में जाइए, फिर आप नॉर्मल से हो जाएंगे कि ठीक है सर हम मतलब जाकर बैंक में देखते हैं। तो आप यहाँ पर तुरंत बोलिए कि सर हम बैंक में गए थे और वहाँ पर इस तरीके से बताया गया कि आपका देखिए ट्रांजेक्शन स्टेटस में भी आपका बीपीएससी दिखा रहा है और आपका पैसा पेंडिंग नहीं है, बल्कि आपका पैसा जो है सक्सेसफुल जो है वो आपके अकाउंट से कटा है और वो पैसा जो है वो आपका बीपीएससी के पोर्टल पे गया है, तो जो कुछ भी करेगा वो आपका बीपीएससी ही करेगा। तो हो सकता है कि इससे भी आपके सोल्यूशन जो है मिल जाए। नॉर्मल सी बात है, आपके फ्यूचर का सवाल है और आप मान लीजिए आपका Payment Refund भी हो जाता है तो आप क्या करेंगे, Payment Refund हो जाएगा तो क्या बीपीएससी टीचर में आप एग्जाम दे पाएंगे? नहीं। तो आप पूरा कोशिश करिए कि आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो, रिफंड जो है वो आपका यहाँ पर पेमेंट ना हो, क्योंकि आपको एग्जाम, एग्जाम में बैठना है और आपको यहाँ पर सिलेक्शन लेना है, ना कि आपका पैसा जो है रिफंड करवाना है। बाकी यहाँ पर बात करें Exam Date को लेकर, तो देखिए Exam Date जो आपका आगे बढ़ने का चांस है वो आपका एक ही मतलब चांस है, एक तो आपका बिहार में बाढ़ को लेकर, क्योंकि जो आपका पटना का ऊपर वाला इलाका है जितना वो काफ़ी ज़्यादा बाढ़ प्रभावित रहता है, तो थोड़ा सा चांस बनता है आपके एग्जाम का जो डेट है उसे चेंज करने को लेकर। लेकिन बाढ़ तो छोड़िए, अभी तो बारिश ही नहीं हो रहा है बिहार में, चाहे आपका पूर्वी उत्तर प्रदेश हो, बहुत सारे क्षेत्रों में, तो यहाँ पर बहुत मुश्किल है कि आपकी Exam Date जो है वो आपके चेंज होंगे। जो आपका चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अगस्त दो हज़ार तेईस जो है वो आपके Exam Date रखे गए हैं, तो उसी डेट को, उसी डेट को संभवतः आपका एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। और चौबीस पच्चीस को जो है वो आपके दो दिन प्राइमरी का एग्जाम होगा, क्योंकि एक दिन में पॉसिबल नहीं है, क्योंकि उन लोग का कैपेसिटी जो है वो आपका छः लाख का है और जो कि प्राइमरी में सिर्फ आवेदन जो है वो आपके साढ़े सात लाख से अधिक आए। तो इसका मतलब यही है कि चार शिफ्ट में आपका प्राइमरी का एग्जाम होगा, दो शिफ्ट में आपका लैंग्वेज वाला और दो शिफ्ट में आपका यहाँ पर जीएस का पेपर। तो दो दिन आपका एग्जाम होगा। अब इन लोग थोड़ा सा शेड्यूल नहीं बताएं, लेकिन पूरा चांस है कि चौबीस पच्चीस पहले प्राइमरी का ही होगा। सबसे पहले आपका लैंग्वेज का होगा, फिर लैंग्वेज के बाद आपकी प्राइमरी का पेपर होगा, फिर जिसका भी होगा अभी तक डिसाइड नहीं हुआ, लेकिन पूरा कंफर्म है कि आपका प्राइमरी का ही जो है वो आपका पेपर कंडक्ट कराया जाएगा। बाकी इसके अलावा थोड़ा सा यहाँ पर Exam Date को लेकर मतलब और एक संभावना ये भी है कि जो बिहार का शिक्षा विभाग है वो सभी यूनिवर्सिटी, मतलब जो बिहार की यूनिवर्सिटी हैं या फिर जो भी उस तरीके का विद्यालय है या फिर विश्वविद्यालय हैं जिन पे एग्जामिनेशन सेंटर रुका है, तो सभी को इन लोग क्या किए हैं कि जो बिहार का शिक्षा विभाग है वो एक नोटिस जो है वो जारी किया था कि आप लोग यहाँ पर जो आपका चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अगस्त है तो इस डेट में जो है आप अपने यूनिवर्सिटी का कोई भी एग्जाम कंडक्ट मत करेगा, चाहे आपका टेस्ट वगैरह हो या फिर कोई उस तरीके का एग्जाम वगैरह हो या फिर आपका मतलब कोई भी उस तरीके का एग्जाम हो मत करेगा, क्योंकि इस दिन हम बीपीएससी टीचर का जो है एग्जाम कराएंगे। तो इसीलिए थोड़ा सा पॉसिबल है कि आपका इसी डेट को एग्जाम जो है आपका कंडक्ट कराया जाएगा। बाकी आप तैयारी जो है वो जोर शोर से करिए और Exam Date को लेकर बिल्कुल नहीं, क्योंकि अभी देखिए अभी मतलब अभी थोड़ा सा चांस बढ़ा है कि जो आपका बिहार हो या फिर पूर्वी पूर्वी आपका उत्तर प्रदेश है उसमें जो है थोड़े से बा, बारिश वगैरह के ज़्यादा अभी जो है आपके आसार बन है, लेकिन आप पूरा कोशिश करिएगा कि Exam Date जो है आपका चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस अगस्त है, भले ही जो है आपके बाढ़ आए। बाकी जो कोई भी अपडेट वगैरह होता है हम जो है वो शेयर कर ही देते हैं। बाकी बता दें कि आप टीचिंग एग्जाम चाहे आपका बिहार का सातवें चरण का शिक्षक भर्ती हो या फिर आपका झारखंड का शिक्षक भर्ती हो या फिर आपका यूपी का सुपर टीटी हो या फिर सीटेट हो या फिर यूपी टेट हो, मतलब शिक्षक जगत या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की आप तैयारी करते हैं, तो इस प्लेटफॉर्म Right to Education Sonbhadra को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो कोई भी अपडेट होता है, इन्फॉर्मेशन होता है, हम जो है वो शेयर कर देते हैं। टेलीग्राम से आप जुड़ जाएगा, बहुत जरूरी है टेलीग्राम से जुड़ना, क्योंकि सबसे पहले इन्फॉर्मेशन अपडेट या फिर पीडीएफ वगैरह, नोट्स वगैरह, नोटिफिकेशन वगैरह हर एक चीज़ जो है आपके टेलीग्राम पर शेयर किए जाते हैं। तो कमेंट बॉक्स में जो है आपका टेलीग्राम का लिंक जो है वो देखने को मिलेगा। बाकी बहुत सारे कैंडिडेट वीडियो तो देखते हैं और उनको अच्छा भी लगता है, वो खुश भी होते हैं, लेकिन आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब जो है वो नहीं करते हैं। तो आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि जो कुछ भी अपडेट आए, नोटिफिकेशन आए, तो आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन जो है आपके पास चला जाए। तो I hope इस मैटर को आप समझे होंगे। और देखिए मेरा कहने का मतलब यही है कि देखिए जो कोई भी अपडेट होगा या फिर इन्फॉर्मेशन होगा, और आज के डेट में इतना तेज़ी से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, तो आपके पास आप सोए रहेंगे ना तभी आपके पास पता चल जाएगा कि उठो, करेक्शन करने का डेट जो है वो आपका आ गया है। तो इसलिए आप इसके लिए चिंता मत करिए, इधर उधर जो है आप सर्च मत करिए, बल्कि आप पूरा फोकस अपनी पढ़ाई पर करिए, क्योंकि जो कुछ भी आपके फॉर्म में गलती है उससे जो है आप एग्जाम से वंचित नहीं होंगे। मतलब आप सभी लोग जो है एग्जाम दे लेंगे, कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं है। बाकी करेक्शन वगैरह का डेट वगैरह आएगा तो हम जो है वो शेयर कर देंगे, बाकी जो कोई भी अपडेट आएगा हम जो है वो शेयर कर देंगे कर देंगे। तो यही है अपडेट, बाकी जो कोई भी अपडेट होगा, इन्फॉर्मेशन होगा, हम शेयर कर देंगे। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, always, thank you for listening, God bless you all, thank you.